हाई एबरिवन आज हम आए हुए हैं कानपुर बोट कलब में यानि कानपुर गंगा बैराज पर हम घूमने आए हैं जिसे हम लबकुस बैराज के नाम से भी जानते हैं दोस्तो बहुत ही खुबसूरत फ्रेंड्स यहां का नजारा है यह आप देख सकते हैं in the front of view देखिए दोस्तो बहुत ही संदर यहisin गंगा बैराज है और दोस्तो हैं और निए बोटिंग का जो टाइम है वो 11 बज़े से लेके 3 बज़े तक यहां आपर हे आप देख सकते हैं बहुत ही संदर दोश्टव यहां का नजा रहा है अभी हम बोड में हैं और एहां पर हम गंगा बैराज में यहां पर इंजॉय करते हुए यह आप देख सकते हैं और दोश्टो इसका जो जल हे वो हलका हलका Я ब्रीन कलर का जो जल दिखाई दे रहा है यह आप देख सकते हैं चारों तरफ दोस्तों हरयाली और बीच में होना इस जल का इस कानपुर वोट कलब को और भी खूबसूरत बनाता है दोस्तों यह हट बनाई गई हैं जहां आप धूप में बैठके आराम से इंजॉय कर सकते है आपना टाइम यहाँ पर इस्पेंट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ aut beb दोस्तों यहाँ से ले सकते हैं बहुती खूप finest यहां का नजारा यहां कहते है और जोस्तों यह लिख रहा है यह पिंक और विण। यहाँ कलरट से इसका जा जो लोगो है कानपुर वोट कलब इन the right of V यह परेटा किस्तल है दोस्तो चैनल पर पहली बारा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें क्योंकि हम ऐसे ही परेटा किस्तल की वीडियो लाते रहते हैं दोस्तो यह आप देख सकते हैं यहाँ पर भी दोस्तो आप सेल्फी ले सकते हैं सेल्फी लेने के लिए य इससे कानपुर वोट क्लब यानि गंगा बेराज और भी खुबसूरत का केंद्र दोष्टो रात में बन जाता है, बहुत ही खुबसूरत का नजारा है, यह आप देख सकते हैं, जल है वो दुश्टों बहुत ही यहां का खुबसूरत है, काफी दोष्टों यहां बॉकिंग बगर आप यह आप कर सकते हैं और दोस्तों गंगा बैराज NH91 बाइपास का हिस्सा है और यह लखनव उन्नाव की ओर से कानपुर का प्रिवेश द्वार है बहुती खूबसूरत यह गंगा बैराज है यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह खाने पीने के लिए बर्गर और पि कुल उड़ ओराज है यह कुल और आप सकते हैं दोस्तों पर अबस्तों अपिर के लिए यह खाराज है